तो सद्गुरु, ये रचनात्मक मन क्या है?
ओह, आप कितना बड़ा उत्तर चाहती हैं?
जितना बड़ा आप चाहें।
देखिए, अंग्रेज़ी शब्द माइंड कुछ स्पष्ट नहीं करता, क्योंकि यह बस एक सामान्य शब्द है, जो मन के अलग अलग आयामों के बारे में नहीं बताता कि वो क्या हैं। मन कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो यहाँ बैठा है और कुछ कर रहा है, ठीक है? असल में मन जैसी कोई चीज़ नहीं होती। योग संस्कृति में कोई मन नहीं होता। एक भौतिक शरीर है, एक मानसिक शरीर है। क्योंकि जिसे आप अभी मन कह रहे हैं, वो मेमोरी और बुद्धिमत्ता का एक खास मेल है। आपके शरीर में मेमोरी है और इतनी मेमोरी है जितनी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। अगर मुझे आपसे फिर पूछना पड़े तो ठीक है, मैं आपको चुन रहा हूँ, ठीक है?
Get at you again, I'm picking you.
आपको यकीनन याद नहीं होगा कि आपकी पर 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 दादी कैसी दिखती थी, लेकिन उनकी नाक अभी आपके चेहरे पर बैठी हुई है।
How your great great mother looked like, but her
हाँ आपको सचेतन रूप से कुछ भी याद नहीं है, लेकिन आपके शरीर को सौ प्रतिशत याद है।
you don't remember a thing but your body how ten generations ago your grandmother was,
आपकी दस पीढ़ी पहले की दादी कैसी थी, आपके शरीर को अभी भी याद है। दस लाख साल पहले आपके पूर्वज कैसे थे, आपके शरीर को अभी भी याद है है ना?
a million years ago how your forefathers were,
यह भूला नहीं है और न ही यह भूलने वाला है। आपका मन इस तरह की मेमोरी रखने में सक्षम नहीं है।
your mind,
आपके शरीर में आपके तथाकथित दिमाग से खरब गुना ज़्यादा मेमोरी है।
your body has a times more memory than your so-called. This whole shift brain and process is a new…
दिमाग और बौद्धिक प्रक्रिया की ओर इतना महत्व दिया जाना एक एक यूरोपीय समस्या है।
is a European malaise.
उन्होंने विचारों को बहुत अधिक महत्व दिया है। ऐसा इसीलिए हुआ क्योंकि वो एक ऐसे समाज में रहते थे जहाँ धर्म के नाम पर कई पाबंदियाँ थीं, जहाँ आप एक किताब में लिखी बातों से अलग कुछ भी नहीं सोच सकते थे, वरना आप मार दिए जाएँगे।
This has happened because they lived in a very subjugated society, religiously subjugated society where you think anything except what's written in some book, otherwise you're dead.
वो लंबे समय तक ऐसे ही रहे।
Like this for a long time.
इस वजह से जब उन्हें सोचने की थोड़ी आज़ादी मिली और वो ज़िंदा रहे तो वो अपने विचारों का बहुत ज़्यादा जश्न मनाने लगे।
They got little freedom they started celebrating their thought too much. Let's understand context of thought.
आइए विचार के संदर्भ को समझें।
You can only think from the data that you already have gathered.
आप केवल उसी जानकारी को सोच सकते हैं जो आपने इकट्ठा कर रखी है। इसका मतलब है आप कभी कुछ नया नहीं सोच सकते।
You can never think new.
आप इसे रिसाइकल कर सकते हैं, आप इसे फिर से बना सकते हैं, इसके क्रम में परिवर्तन और मिश्रण कर सकते हैं, लेकिन आप कुछ बिल्कुल नया नहीं सोच सकते।
You can produce you cannot think new. It is not in the nature of the thought to come up with something new.
यह विचार की प्रकृति में है ही नहीं कि वो कुछ नया पैदा कर सके।
It can only recycle.
ये केवल पुराने को ही रिसाइकल कर सकता है। यानी कि अगर आप खुद को अपनी विचार प्रक्रिया को समर्पित करते हैं, अगर आप अपनी विचार प्रक्रिया को संजोते हैं, तो आप ये पक्का कर रहे हैं कि आपके जीवन में कुछ भी नया घटित ना हो।
That means if you dedicate yourself to your thought process, if you entwine your thought process, you're ensuring nothing new ever happens.
तो इस तरह विचार का जश्न मनाने की ज़रूरत नहीं है।
Thought need not be celebrated.
इसीलिए इस संस्कृति में विचार को कभी इतना महत्व नहीं दिया गया।
That's why in this culture, thought is never significant.
आप जो सोचते हैं वो आपके मन का नाटक है।
What you think is your psychological drama.
हम उसे ज़्यादा महत्व नहीं देते।
We don't much about that.
क्योंकि ये आपका नाटक है।
Because it's your drama, your drama is important for you, somebody else's drama is important for them.
आपका नाटक आपके लिए महत्वपूर्ण है, किसी और का नाटक उनके लिए महत्वपूर्ण है। हर कोई सोचता है उसका नाटक इस ब्रह्मांड में सबसे महत्वपूर्ण नाटक है।
Everybody thinks their drama is the most drama.
हर किसी का अनुभव ऐसा ही है, क्योंकि वो अपने मनोवैज्ञानिक नाटक से बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं।
This is everybody's experience because they're so identified with their own psychological drama.
इस मनोवैज्ञानिक नाटक से आपके जीवन की प्रकृति तय नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यह एक छोटी सी घटना है जीवन प्रक्रिया की तुलना में। जीवन कहीं अधिक गहरी बुद्धिमत्ता है आपकी बुद्धि की तुलना में। हम देख सकते हैं, योग प्रणाली मन को 16 भागों में बांटकर देखती है। उन 16 भागों को और भी बांटा गया है और उन्हें चौरासी हज़ार भागों में रखा गया है। लेकिन अब अगर मैं चौरासी हज़ार की बात करूँ तो पहले ही एक ग्रुप है जो मना कर रहा है तो मैं चार की बात करूँगा। मैं अस्सी हटा रहा हूँ, ठीक है? मैं न्याय कर रहा हूँ। केवल चार। चार बुनियादी हिस्से। पहली है बुद्धि, जो कि आधुनिक दुनिया में, आज की दुनिया में हम बुद्धि को अनावश्यक रूप से बहुत ज़्यादा महत्व दे रहे हैं और इसके लिए हम बहुत बड़ी कीमत चुकाएँगे। आप एक ऐसी जगह पहुँचेंगे जहाँ आपको सब पता होगा, लेकिन जीवन के काम का कुछ भी नहीं होगा। सच में, आज आप बच्चों के साथ ऐसा होते हुए देखते हैं। पहली बार इस पीढ़ी में आप 10, 11, 12 साल के बच्चों को देखेंगे, वो बोर हो रहे हैं। जब आप 10, 11 साल के थे तो आपको ये बोर होना पता भी नहीं था, ये संभव नहीं था। जीवित रहना और सब कुछ देखना बहुत रोमांचक था। आप 10-12 साल के बच्चों को देखेंगे, वो बोर दिख रहे हैं क्योंकि उन्होंने ब्रह्मांड को अपने फोन स्क्रीन पर देखा है। वो सब जानते हैं। और खासकर पश्चिमी देशों में आप आठ दस की उम्र में ऐसा होते देखेंगे, वो वाकई ऊब चुके हैं। आप स्कूल बसों में देखेंगे, वो सब ऐसे बैठे होते हैं, ऊब चुके हैं। क्योंकि जब तक आप बारह के होते हैं, आपका एक लव अफेयर हो चुका होता है। आप जानते हैं ब्रेकअप क्या है, आप जानते हैं इन सबसे कैसे उबरना है। आपने शराब चख ली है, आपने ये भी देखा है, शायद आप हर तरह की शारीरिक चीजें भी कर चुके हैं और आप ब्रह्मांड को जानते हैं। अब क्या? जब तक आप पंद्रह के होते हैं तो उनमें से कईयों के लिए जीने का वाकई कोई मकसद नहीं रह जाता। आपको हैरान नहीं होना चाहिए अगर ये संस्कृति जारी रहती है। मैं ये कोई भविष्यवाणी नहीं कर रहा हूँ, ये कुछ ऐसा है जो मैं होते हुए देख रहा हूँ। अगले पचास या सौ सालों में अगर 25 से 50 प्रतिशत लोग आत्महत्या कर लेते हैं तो आपको हैरान नहीं होना चाहिए, क्योंकि जीवन को कुछ उत्साह चाहिए। अगर अनुभव के बिना आपके पास बहुत ज्यादा जानकारी हो जाती है तो उत्साह खत्म हो जाता है और आपके अंदर जानने की एक झूठी भावना बहुत प्रबल हो जाएगी। यही बुद्धि का खतरा है, क्योंकि बुद्धि चाहती है, बुद्धि हर चीज की चीर फाड़ करना चाहती है। बुद्धि एक चाकू की तरह है, जितनी तेज हो उतनी बेहतर है। यह चीर फाड़ करके जानना चाहती है। चीर फाड़ कुछ चीजों में काम करता है, जीवन के सभी पहलुओं में नहीं। अगर आप जानना चाहते हैं, बेचारा मेंढक, पता है ना, आपको याद है वो बेचारा मेंढक जिसे आपने लटका कर काटा था, और उस सारी यातना से आपको जो महान ज्ञान प्राप्त हुआ वो अविश्वसनीय है। आपको कितनी जानकारी है?
उस मेंढक को जिस यातना से गुजरना पड़ा, उसके बदले आपने जो ज्ञान अर्जित किया है, वो अविश्वसनीय है। वो सब आपने जान लिया। अचानक आपकी रुचि अपनी माँ में जगी है, जिन्हें आपने अनदेखा किया था। आज आप अपनी माँ को जानना चाहते हैं। कृपया एक तेज चाकू लाएँ और चीर फाड़ शुरू करें। आप उनके लिवर, किडनी, हृदय के बारे में जान सकते हैं, लेकिन आपकी माँ नहीं बचेगी, बस इतना ही। तो जीवन को टुकड़े करके नहीं जाना जा सकता। आप भौतिक चीज़ों को तोड़कर जान सकते हैं। आप जीवन को टुकड़ों में बांटकर नहीं जान सकते, लेकिन बुद्धि की यही प्रकृति है। पूरा आधुनिक विज्ञान मानव बुद्धि से विकसित हुआ है, क्योंकि इसने तकनीकी सुविधाएँ दी हैं। आप इसके खिलाफ नहीं बोल सकते, क्योंकि लोग, पता है ना, वो सोचते हैं, वो वैज्ञानिक हैं, उन्हें विज्ञान के बारे में कुछ नहीं पता, वो बस अपने आईफोन का मजा ले रहे हैं, उन्हें लगता है वो वैज्ञानिक हैं, क्योंकि वो ऐसा कर सकते हैं। नहीं, तकनीक अच्छी चीज है, इसमें हमें बहुत आराम और सुविधा मिली है, लेकिन ये हमें जीवन नहीं देगी। तो बुद्धि ऐसी ही है। बुद्धि का उपयोग सिर्फ इस पर निर्भर करेगा कि इसकी पहचान किसके साथ जुड़ी हुई है और इसे किसने थाम रखा है, कितनी स्थिरता से। तो मन का अगला आयाम, पहला आयाम बुद्धि कहलाता है जो इंटेलेक्ट है, दूसरा अहंकार कहलाता है। अहंकार का मतलब ईगो या कुछ और नहीं है, इसका मतलब पहचान है। आप जिस चीज से भी पहचान रखते हैं, आपकी बुद्धि उसी के इर्द गिर्द काम करती है। सीधी सी बात, अगर आप किसी देश से पहचान रखते हैं, अगर आप कहते हैं मैं भारतीय हूं, तो हर भारतीय चीज सुंदर लगती है। अगर आप सीमा पार करते हैं और कहते हैं आप कुछ और हैं, तो वो सब सुंदर लगता है। तो आपकी पहचान जिस चीज से भी है, बुद्धि उसी के साथ काम करती है। तो अहंकार पहचान है। आपका अहंकार कितनी जागरूकता और कितनी स्थिरता से बनाया गया है, यह तय करेगा कि आपकी बुद्धि कितनी प्रभावी होगी। सिर्फ इसीलिए कि यह पैनी है, इसका मतलब यह नहीं कि यह असरदार भी होगी, क्योंकि तेज बुद्धि या तेज चाकू आपको बेहिसाब नुकसान पहुंचा सकता है। अगर आपके पास तेज चाकू है और आपका हाथ स्थिर नहीं है, तो आप खुद को हर जगह काट लेंगे, और यही हो रहा है। मानव पीड़ा बस यही है। आप नहीं जानते कि अपनी बुद्धि को अपने हाथ में ठीक से कैसे संभालें। हर दिन आप खुद को काट रहे हैं, सारे कष्ट आप खुद से पैदा कर रहे हैं, क्योंकि आपका अपना मन ही हर समय आपको यह सब दे रहा है। चाहे जो भी हो, लोग दुखी हैं, जैसे भी हो वो दुखी हैं, क्योंकि वो नहीं जानते कि इस बुद्धि को कैसे संभालना है। अगर आपके पास एक केंचुए का दिमाग होता तो आप काफी शांत होते। हाँ, आप बुद्धि के पैनेपन को कम करने के लिए कई कोशिशें कर रहे हैं, शराब पी रहे हैं, ड्रग्स ले रहे हैं, ज्यादा खाना खा रहे हैं, हर तरह की चीजें कर रहे हैं, ताकि किसी तरह इसका पैनापन खत्म हो, क्योंकि यह कमबख्त तकलीफ देती है। ये इसलिए तकलीफ नहीं देती क्योंकि वो उसकी प्रकृति है, ये इसलिए तकलीफ देती है क्योंकि आप इसे संभालना नहीं जानते।
मन के अगले आयाम को मनस कहते हैं, जो मेमोरी का एक विशाल भंडार है। ये इधर या उधर नहीं है, पूरे शरीर में मेमोरी है। तो इसे मनोमय कोश कहते हैं, मेमोरी का एक विशाल थैला। ये मेमोरी कई परतों में है, हम इनके विस्तार में नहीं जाएँगे क्योंकि कुछ लोगों ने इसके लिए साफ साफ मना कर दिया है। वो माइंड नहीं चाहते हैं, सॉरी, वो माइंड के बारे में कुछ नहीं जानना चाहते हैं। तो मन के चौथे आयाम को चित्त कहते हैं। चित्त यानी ये विशुद्ध बुद्धिमत्ता है। ये मेमोरी से अछूता है, इसमें किसी किस्म की कोई मेमोरी नहीं है, ये बस विशुद्ध बुद्धिमत्ता है। अगर आप इसे स्पर्श करते हैं तो आप उस तक पहुँच सकते हैं जिसे आप सृष्टि के स्रोत के रूप में देखते हैं, क्योंकि आपको हर तरह की चीजें बताई गई होंगी। ईश्वर ये है, ईश्वर प्रेम है, ईश्वर करुणा है, ईश्वर दयालु है और भी बहुत कुछ। कोई आकर इस मंच की कगार पर खड़ा हो जाए, जितनी प्रार्थना करनी है कर ले और गिर जाए। मैं देखना चाहता हूँ कि आपको करुणा मिलती है या टूटी हुई हड्डी मिलती है। मैं चेक करना चाहूँगा, ठीक है? ये सारी बातें मनगढ़ंत हैं, क्योंकि जिस भी चीज से व्यक्ति वंचित है वो उसी गुण को ईश्वर की अपनी धारणा में जोड़ लेंगे। ईश्वर के बारे में आपकी धारणाएँ सिर्फ इसलिए आई हैं क्योंकि आप नहीं जानते कि ये पूरी सृष्टि कैसे बनी है। क्योंकि आपके पास कोई जवाब नहीं है तो आपने इसे गढ़ लिया। क्योंकि आप इंसान हैं तो आपने कहा वहाँ ऊपर एक विशाल इंसान बैठा है। अगर किसी ने पूछा और वो ये सब कैसे कर लेता है, उसके दस हाथ हैं तो वो बहुत सी चीजें करता है, तुम्हारी तरह नहीं, जो भी है। ये बच्चों के लिए ठीक है, लेकिन असल में आप ये नहीं जानते कि सृष्टि कैसे बनी है, तो आप स्पष्टीकरण दे रहे हैं।
Essentially because
तो वो जो सृष्टि का स्रोत है, मेरी या किसी और की बात पर यकीन मत कीजिए। सृष्टि के किसी एक अंश पर ध्यान दीजिए, बस एक फूल लीजिए, उस पर ध्यान दीजिए, एक पत्ते या एक परमाणु पर या एक चींटी पर ध्यान दीजिए।
just take a flower, atom
आपको सिर्फ असाधारण बुद्धिमत्ता दिखाई देगी जो आपकी कल्पना से परे है। हाँ, पर किसी ने आपको नहीं बताया कि ईश्वर बुद्धिमत्ता है। लेकिन इस संस्कृति ने आपको कई तरीकों से बताया है। उन्होंने आपको चिदाकाश, चिदम्बरा और बहुत सी चीजें बताई हैं कि अगर आप अपने चित्त को स्पर्श करते हैं तो पूरा अस्तित्व आपका हो जाता है। जो कुछ भी जानने लायक है वो यही है, क्योंकि आपके पास सृष्टि के स्रोत तक पहुँच है। तो ये चार प्रकार हैं, आपके मन के चार आयाम हैं। दुर्भाग्य से आधुनिक शिक्षा सोचती है कि बस जानकारी भर देने से
feeding information and
और बुद्धि को पर्याप्त पैनी रखने से हर चीज काम करेगी। नहीं, खुशहाली की तलाश में आप इस धरती को छिन्न भिन्न कर देंगे, आप धरती को खो देंगे या किसी दूसरे ग्रह पर जाकर आप वही चीज फिर से शुरू कर देंगे।
लेकिन खुशहाली नहीं आएगी। अगर खुशहाली लानी है तो आपको इसमें थोड़ा और गहराई में खोजना होगा, वरना नहीं।